नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम dr Nagender Yadav. बर्ड्स को नहलाने के पांच तरीके। देखिए, जब भी हम बर्ड्स को नहलाने की बात करते हैं तो एक सिस्टमेटिक वे में जो है बर्ड्स को नहलाना चाहिए, क्योंकि यदि हमने नहलाने के तरीके में कोई गलती करी तो बर्ड्स के अंदर जो है हमेशा के लिए पानी के लिए उसके मन के अंदर जो है डर बैठ जाता है और आपका बर्ड्स जो है पानी देखते ही घबरा जाता है। आपको पता है बर्ड्स को नहलाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि नहलाने से क्या है, बर्ड्स अपनी बॉडी को क्लीन करते हैं। और क्लीनिंग का मतलब ये होता है कि बर्ड्स अपने फैदर्स को खुद से एक एक करके अपनी बॉडी के ऊपर ऑयलिंग लगाता है। अब वो जो बर्ड्स की बॉडी से जो ऑयल सिक्रेट होता है, अब वो जब आप बर्ड्स को नहलाएंगे तब ही बर्ड्स जो है अपने एक एक फैदर्स की क्लीनिंग करता है और हर फैदर्स के ऊपर जो है ऑयल को लगाता है। बर्ड्स को जब भी कभी नहलाना हो तो आप एकदम से बर्ड्स को सीधे पानी के नीचे ना ले जाएं। हमेशा बर्ड्स के मन में यदि आप ऐसा करेंगे तो उसके मन के अंदर जो है डर बैठ जाएगा पानी के प्रति। आपने करना क्या है, जब भी आपका बर्ड्स है आपको कोशिश करनी चाहिए कि गर्मियों में आप डेली आप अपने बर्ड्स को बाथ दे सकते हो, सर्दी में आप ऑल्टरनेटिव डेज में कर सकते हो या वीकली कर सकते हो। डिपेंड करता है कि अगर धूप निकली है तो आप धूप के अंदर सबसे पहले बर्ड्स को जो है एक बाउल के अंदर पानी रख करके दे दीजिए। बर्ड्स को अपनी मर्जी से जो है पानी के पास जाने दीजिए। कभी भी बर्ड्स को फोर्सफुली बाउल के अंदर या पानी उसके ऊपर कभी भी ना डालें, इससे बर्ड्स के मन में हमेशा जो है डर बैठ जाएगा। बर्ड्स को हल्का सा एक शावर आप ले सकते हैं, आप एक बॉटल ले सकते हैं, उसमें शावर बना लीजिए। बर्ड्स को केज के अंदर हल्का हल्का शावर कीजिए और फिर उसके सामने से हट जाइए। 10 से 15 मिनट का गैप देखकर एक बार फिर से बर्ड्स को शावर दीजिए। तो इससे क्या है, बर्ड्स को एक हैबिट्स हो जाएगी धीरे धीरे पानी के प्रति, यानी उसके मन के अंदर जो है डर नहीं बैठेगा पानी को लेकर के। और जब उसको लगेगा कि पानी से कोई नुकसान नहीं है तो आप देखेंगे कि बर्ड्स अपने आप से पानी को एंजॉय करेगा। जैसे ही आप पानी का बाउल उसके सामने रख देंगे तो ऑटोमेटिक क्या है, बर्ड्स अपने आप उसमें नहाना शुरू कर देगा। और बर्ड्स नहाने के बाद ही अपनी बॉडी को क्लीन करता है, उसकी बॉडी में जितना भी डस्ट वगैरह होता है ऑटोमेटिक वो निकल जाता है। और बर्ड्स में जो ईचिंग की मेन प्रॉब्लम होती है जिससे बर्ड्स खारिश करता है, उसका रीज़न ये होता है कि डस्ट यदि फैदर्स के अंदर रुक गई है और हमने इसको प्रॉपर क्लीन नहीं किया है, नहलाया नहीं है, तो ऑटोमेटिक वही डस्ट जमने के बाद धीरे धीरे फंगल का रूप धारण कर लेती है। इसलिए नहलाना बर्ड्स को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बर्ड्स को स्टेप बाय स्टेप नहलाइए। आप बर्ड्स को जब बारिश आती है, बारिश के अंदर भी आप छोड़ सकते हैं, क्योंकि आप देखेंगे बर्ड्स बारिश के पानी को भी काफ़ी अच्छे से एंजॉय करते हैं।
फोर्सफुली कभी ना करें, बस फोर्सफुली करने से ही बर्ड्स कभी भी आपका पानी में नहीं नहाएगा। बर्ड्स के अंदर यदि एक बार पानी के प्रति जो डर खुल गया तो आपका बर्ड्स हमेशा पानी को एंजॉय करेगा। और देख, आपने देखा होगा कि अक्सर बर्ड्स ग्रुप के अंदर भी एक बाउल के अंदर पानी रख दीजिए, सारे बर्ड्स ग्रुप में एक साथ नहाना पसंद करते हैं, क्योंकि जो बर्ड्स होते हैं काफ़ी सोशल होते हैं। एक बर्ड्स को देख करके दूसरा बर्ड्स भी जो है पानी के अंदर नहाने की कोशिश करेगा। तो इस प्रकार जो है आप अपने बर्ड्स की स्टेप बाय स्टेप जो है उनको नहलाने का तरीका ये है। और उनके पानी के अंदर कभी भी किसी भी सोप या केमिकल का आपने यूज़ नहीं करना है। बर्ड्स को जब भी आपने पानी देना है हमेशा प्लेन पानी, गुनगुना पानी देना है। यदि आपको लगता है कि हल्का सा कोई माइट्स आपको उसकी बॉडी के अंदर नज़र आती है तो उसका सबसे बेस्ट तरीका होता है बर्ड्स के पानी जो है बाउल है उसके अंदर आप नीम के पत्ते जो थोड़े से डाल करके रख दीजिए और बर्ड्स के नहाने से पहले उस नीम के पत्तों को निकाल दीजिए। तो नीम के पत्ते का जो फ्लेवर है या जो उसकी स्मेल है पानी के अंदर आ जाएगी और उसके अंदर जब आपका बर्ड्स नहाएगा तो आप देखेंगे कि उसकी बॉडी में यदि हल्का फुल्का कोई इन्फेक्शन हो गया तो नीम के पानी में नहाने से ऑटोमेटिक वो भी ठीक हो जाएगा। बर्ड्स को आप प्रॉपर एक शावर लेकर के आप शावर ऑन कर दीजिए, आप देखेंगे कि बर्ड्स जो है अपने आप से भी शावर के नीचे जा कर के नहाना शुरू कर देता है। तो ये कुछ तरीके हैं या टिप्स हैं जिससे कि आपके बर्ड्स के मन के अंदर जो पानी का जो डर बैठा होता है, यदि आप उसको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो बर्ड्स उस चीज़ को डरने के बजाय उसको अच्छे से एंजॉय करेगा। और बर्ड्स को नहाना जितना ज़्यादा ज़रूरी है उतना ही वो उसकी सेहत के लिए भी ज़्यादा अच्छा ज़रूरी है, क्योंकि नहाने से उसकी बॉडी का एक एक पोर्स जो है खिल करके आता है, बर्ड्स अंदर से हेल्दी रहता है। दूसरा जो सबसे मेन होता है, नहाने का मेन पर्पज़ होता है बर्ड्स की फेदर्स के कलर का डाउन ना जाना या उनके बॉडी के अंदर किसी भी प्रकार का कोई इन्फेक्शन ना हो, इसलिए बर्ड्स को नहलाना ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आपका बर्ड्स नहाने से डरता है तो उसका तरीका ये भी है कि आप एक टॉवल को लेकर के उसको पानी में डिप करके स्पंज करके बर्ड्स को हल्के हल्के आप उसको टॉवल से भी आप पोंछ सकते हैं। इस प्रकार भी जो है आप बर्ड्स को धीरे धीरे क्लीन कर सकते हैं। कभी भी बर्ड्स को फोर्सफुली ना करें, ज़बरदस्ती पकड़ के पानी में डालेंगे तो आपका बर्ड्स हमेशा के लिए पानी से डर जाएगा और वो कभी भी नहाएगा नहीं। और बर्ड्स का जबकि आप नेचर के अंदर देखते हैं, बर्ड्स हमेशा दिन में दो तीन बार पानी के अंदर नहाने जरूर जाता है। और फिर नहा करके आपने देखा होगा कई बार वो मिट्टी में भी लेटता है, तो उसका रीज़न ये होता है नहाने के बाद जब वो मिट्टी के अंदर डस्ट के अंदर लेटता है उसका एक पर्पज़ ये होता है कि बर्ड्स की बॉडी में यदि कोई माइट्स या लाइस होते हैं तो मिट्टी में लेटने से ऑटोमेटिक है वो जो सारे हैं वहीं ख़त्म हो जाते हैं।
तो इसलिए जो नेचर ने जो बर्ड्स को जो तरकीब बताई है, जो तरीके बताए हैं, उसको ही आप घर में फॉलोअप करने की कोशिश कीजिए। नहाने के बाद आप बर्ड्स को प्रॉपर धूप दीजिए ताकि बर्ड्स अपने आप को सुखा सकें, क्योंकि जब वो धूप में बैठ करके अपने आप को सुखाएगा तभी अपने एक एक फैदर्स की क्लीनिंग करेगा और उसकी बॉडी में जो ग्लैंड्स में से जो ऑयल सिक्रीट होता है नहाने के बाद ही वो एक एक करके अपने फैदर्स के ऊपर उस ऑयल को सेपरेट करता है और अपने फैदर्स को हेल्दी रखना है। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है कि बर्ड्स को नहलाने के क्या तरीके हैं और पक्षियों को नहलाना क्यों ज़रूरी है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।